दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में बड़ा अपडेट है, नर्सिंग ऑफिसर जो पेंडिंग थे, जिनकी परिवेदना लगी थी, उन सब की जो लिस्ट है आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, तकरीबन 600 से ज़्यादा अभ्यर्थियों का वेरिफिकेशन होने जा रहा है, जिनके कुछ इश्यूज़ थे उन्होंने लगाए थे परिवेदना में, जिनका फॉर्म पेंडिंग रह गया था, फॉर्म सबमिट नहीं हो पाया था 2023 की वैकेंसी में। बाद में कोर्ट गए वो लोग, कोर्ट ने मौका दिया सबको, 13 से 19 सितंबर तक परिवेदना लगाई गई और उस पर सिफू ने अब वेरिफिकेशन की लिस्ट है वो जारी की है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों के सामने है। देखिए सबसे पहले बात करें, एक तो पीएच की लिस्ट है, ठीक है साथियों। दूसरा यहाँ पर आप लोगों की है एडिशनल जो लिस्ट है वो, ठीक है। आप देखिए साथियों, ये लिस्ट जो, जो है जारी कर दी गई है सिफू की तरफ से। और सबसे पहले यहाँ पर बताया गया माननीय न्यायालय के आदेश के अनुसार क्या-क्या कुछ किया गया उसके बारे में इन्होंने बताया है। अब भाई ये जो कैंडिडेट्स हैं जिनका ये लिस्ट में नाम हम आपको बताएंगे, उनका वेरिफिकेशन 29 और 30 तारीख को किया जाएगा। कितने तारीख को किया जाएगा? 29 और 30 को किया जाएगा, ठीक है। डेट याद रख लें, 29 और 30 को। अब यहाँ पर क्या करना है, जो पीएच कैंडिडेट्स हैं उनकी भी लिस्ट जारी की गई है, वो वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। तो पीएच कैंडिडेट्स को सबसे पहले जो जाना होगा कहाँ पे, जो अस्पताल है, हॉस्पिटल है, उसमें जाना होगा मेडिकल बोर्ड के सामने। तो अब यहाँ पर ये लिस्ट है साथियों, और अब मत रह जाना भाई कोई। यहाँ पर देखिए नाम दिया गया है, एप्लीकेशन आईडी, अप्लाइड कैटेगरी, ठीक है दोस्त, और ग्रीवेंस का स्टेटस, ठीक है। तो काफ़ी लोगों ने यहाँ पर चेंज भी किया कैटेगरी को, बहुत सारे इश्यूज एक्सपीरियंस को लेकर के हैं। तो ये है आप लोगों के सामने, ये डेट दी गई है किसका उनतीस को और किसका तीस तारीख को है, ठीक है साथियों। एक्सपीरियंस, एक्सपीरियंस आप लोग देखें, आप इसको देख सकते हैं आप लोग एक्सपीरियंस, ठीक है साथियों। You are to E W S भी काफ़ी लोगों ने किया है, आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर, देखिए M B C to N C L, देखिए आप लोग। एक्सपीरियंस के इश्यूज बहुत सारे हैं। अब ये हो सकता है एक्सपीरियंस वाले जिनके में नो लिखा था वो हो सकता है, जिनके में यस या नो नहीं हो पाया था उस टाइम पे फोरम में वो भी हो सकते हैं। ये राम ही जाने भाई कौन है, लेकिन एक्सपीरियंस के इशू बहुत सारे हैं, ठीक है। यहाँ तक इस लिस्ट को देखेंगे तो एक्सपीरियंस के इश्यूज हैं। आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे यू आर जनरल कैटेगरी से काफ़ी सारे लोगों ने ई डब्ल्यू एस भी किया है, आप लोग देखें, ठीक है। जब जनरल में नंबर आता नहीं दिखा तो लोगों ने कैटेगरियाँ चेंज कर ली। तो ऐसे लोगों पर यहाँ पर सरकार को चाहिए, विभाग को चाहिए, सिफू को चाहिए कि ऐसे लोगों को कंसीडर ना करे। एक्सपीरियंस जो भी ई डब्ल्यू एस जिन्होंने किया है उनको कम से कम कंसीडर नहीं किया जाना चाहिए, ये हमारा ओवरऑल मानना है। देख सकते हैं आप लोग किस तरीके से लोग लालायित हैं, ठीक है। कुछ कोर्ट ऑर्डर से भी शामिल हुए हैं भाई, ठीक है। पेंडिंग सक्सेसफुल देख सकते हैं आप लोग, इनकी परसेंटेज तो हालांकि बताई नहीं गई है कि कितने कितनी परसेंट वाले हैं। सीफू हर बार कोई ना कोई गलतियां ज़रूर करता है इस मामले में कि किसका क्या है। अब बस नाम बता दिया, आईडी बता दी, मेल फीमेल जो भी था वो बता दिया, लेकिन परसेंटेज नहीं बताए कि भाई कितने परसेंट वालों को बुला रहे। लंबी लिस्ट है, 600 पार कैंडिडेट्स हैं। ठीक है साथियों, ये आप लोग देख सकते हो, कुल मिलाकर के 602 कैंडिडेट्स हैं। ठीक है, कुल मिलाकर कितने तो कैंडिडेट्स हैं, 602 कैंडिडेट्स ये हैं जिनकी प्रोविजनल जो सॉरी वेरिफिकेशन सूची है वो जारी की गई है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं साथियों, यहाँ पर दूसरी लिस्ट है जो पीएच कैंडिडेट्स की। ठीक है, पीएच जो एब्सेंट रह गए थे उनको चांस यहाँ पे दिया गया है, ये आप लोग देख सकते हैं। उनतीस और तीस तारीख को आप लोगों को जाना है, इसमें भी इन्होंने डेट लिख रखी है। ठीक है साथियों, ये आप लोग देखें, जयपुरिया अस्पताल है किसी का कोई है तो उसमें जाना है। तो ये आप लोग देखें, उनतीस तारीख को ऊपर डेट लिखी होगी। ठीक है, उनतीस को यहाँ पर टोटल कैंडिडेट्स उनचास हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए आप लोग, उनतीस तारीख को एक और सूची है, उसमें उनसठ बच्चे हैं। ठीक है, दूसरी फिर आप लोग देखें उनतीस तारीख की तीसरी सूची है ये पीएच कैंडिडेट्स की। ये समझो ये एब्सेंट रह गए थे लोग, ठीक है ना, इसको इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। ठीक है, और ये तीस वालों की है, तीस को जहाँ तक है टोटल छियासठ कैंडिडेट्स हैं। ठीक है साथियों, सॉरी तीस को यहाँ पर जो हैं उनतीस तारीख को तैंतीस एक हैं और तीस को जो तैंतीस के बाद हैं वो छियासठ हैं। ठीक है, छत्तीस बच्चे, तैंतीस बच्चे। तो यहाँ पर ये जानकारी है, उनतीस और तीस तारीख को होगा। अब कोई मत रह जाना, उसके बाद कोई चांस यहाँ पर नहीं दिया जाएगा सिफू की तरफ से। तो जिन बच्चों का नाम आया उनको शुभकामनाएं हमारी ओर से, और ये लिस्ट आप लोगों को मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।